आज के दिन निफ्टी ने positive closing दे के नया इतियास रच दिया है दरसल निफ्टी ने लगातार 13 दिन positive closing करके history बना दी है Friday के दिन American market positive था तो कही न कही संकेत तो था कि हमारे market को effect करेगा साथी हमारे market ने आज नया all time high भी लगा दिया है आज के दिन जियो finance में भी काफी तेजी देखने को मिली क्योंकि अनुमन लगाया जा रहा है कि निफ्टी 50 के index में जियो finance और जोमेटो इन दोनों stocks के आने का chance बढ़ गया है इसमें भी जियो finance का chance तो ज्यादा दिख रहा है लेकिन कल का market काफी difficult रहने वाला है क्योंकि सेवी के chief माधवी कोरी बुच पर नए आरोप लगाया गया है अभी थोड़े समय पहले ही हिंडनबर्ग ने तो आरोप लगाया ही था लेकिन उसके बारे में ज्यादा कुछ नीराकरण देखने को नहीं मिला लेकिन इस बर फिर कॉंग्रेस की तरब से सेवी chief पर अरोप लगाया है और कहा गया है कि इस doubts को PM क्लियर करेंगे कॉंग्रेस का कहना है कि सेवी chief ने ICICI bank से 16.8 करोर रुपए रिसीव किया है तो ये पैसे क्यों रिसीव किये हैं तो इसका जवाब या फिर इस doubt को clear PM खुद करें